नमस्कार साथियों, Vedanta academy के डिजिटल प्लेटफॉर्म पर आपका स्वागत है। हम बेसिक्स की सीरीज़ में आज डिस्कस करने वाले हैं किस तरह से भिन्न को जोड़ा और घटाया जाना चाहिए या भिन्न की कैलकुलेशन को किस तरह से ट्रीट किया जाना चाहिए। Simplification में भी इसके क्वेश्चंस दिखते हैं, fraction में अलग से क्वेश्चंस दिखते हैं। भिन्न के दो हिस्से होते हैं, अगर fraction को देखा जाए दो पार्ट होंगे, ऊपर ए और नीचे बी। इनको अगर देखा जाए तो ऊपर वाले पार्ट को बोला जाता है अंश और नीचे वाले पार्ट को बोला जाता है हर, न्यूमरेटर अपॉन डिनोमिनेटर। जो फ्रैक्शंस होते हैं मोस्टली या मेजर पार्ट्स में इनको दो तरह से देखा जाता है, एक प्रॉपर fraction, एक इम्प्रॉपर fraction. जब ऊपर की संख्या छोटी होती है और नीचे की संख्या बड़ी होती है तो उन्हें प्रॉपर fraction कहा जाता है। जब ऊपर की संख्या बड़ी और नीचे की छोटी होती है तो उन्हें इम्प्रॉपर fraction कहा जाता है। तो ज़्यादातर जो क्वेश्चंस हैं वो प्रॉपर fraction में पूछे जाते हैं। अभी हम देखते हैं ये दोनों एग्जाम्पल हैं एक प्रॉपर fraction के। जब भी भिन्न में जो हर वाला हिस्सा है वो समान हो तो एलसीएम लेने की ज़रूरत नहीं पड़ती। याद रखेंगे एलसीएम सिर्फ दो केसेस में लिया जाता है भिन्नों में, या तो प्लस में हो संख्याएं भिन्न या माइनस में हो, इन दोनों कंडीशन में एलसीएम लिया जाता है, अदरवाइज कोई एलसीएम नहीं लिया जाता। यहाँ पर हमने देखा सात बटा आठ, तीन बटा आठ, सेवन बाय एट और थ्री बाय एट। इसको पढ़ने का तरीका होगा, आठ में से सात की बात कर रहा है, आठ में से तीन की बात कर रहा है और बीच में लगा है प्लस का साइन, तो आठ दोनों जगह आठ में से बता रहा है, तो हमें कुछ भी एलसीएम लेने की ज़रूरत नहीं है। तो हम क्या करेंगे, इनको सीधे ऐड कर देंगे। एलसीएम दोनों का क्या होगा, एट होगा और ऊपर seven plus three as it is लिखा जाएगा। ये हो जाएगा सात और तीन दस, दस बटा आठ। अब देखो अभी तक ऊपर की संख्या छोटी थी, नीचे की बड़ी थी, ये प्रॉपर fraction है। भिन्न मतलब होता है हिस्सा। जब तक ऊपर की संख्या छोटी और नीचे की बड़ी रहेगी ये हिस्से के फॉर्म में रहेगा। अब ये एक हिस्से से बड़ा हो जाएगा, इसे बोला जाता है इम्प्रॉपर fraction, या इसे सॉल्व करके मिक्स्ड fraction के फॉर्म में लिखा जा सकता है, मिश्रित भिन्न के रूप में लिखा जा सकता है। कैसे, आठ से भाग लगाओगे या पहले इसको और सरल कर लेते हैं, ये कितना हो जाएगा पाँच बटा चार, दो से कट जाएगा। अब पाँच से चार में भाग लगाएंगे, एक बार भाग जाएगा, बचेगा एक, वो ऊपर लिखा जाएगा या और नीचे चार। अब ये जो fraction है, मिक्स्ड fraction जो है, इसे लिखने का ये आंसर में इस तरह से मिलेगा, लेकिन कभी भी अगर इसे सॉल्व करना या इजी करना होगा तो हम इस तरह का कहीं भी लिखा होगा, इसे लिखेंगे one plus one by four, एक पूरा हिस्सा और उसके बाद बचेगा ये हिस्सा एक से कम, इसीलिए इसे बोला जाता है मिक्स्ड fraction. पूरा हिस्सा भी है और एक से छोटा हिस्सा भी है, तो मिक्स्ड fraction इसको कहा जाता है। आगे चलेंगे, अगले एग्जाम्पल पर चलेंगे। जब भी ध्यान रखेंगे जो डिनोमिनेटर है, हर की जो संख्याएं वो समान होंगी तो अंश में ऑपरेशन अपन सीधे करेंगे, कोई एलसीएम की जरूरत नहीं होगी। ये एग्जाम्पल हमने देखा। अब इस एग्जाम्पल में देखो यहाँ नीचे पाँच दिख रहा है लेकिन यहाँ नीचे कुछ भी नहीं दिख रहा है। अगर नीचे कुछ दिखे तो अपने लिए काम ईजी हो जाएगा। तो अपन नीचे क्या बना ले, पाँच। नीचे अगर पाँच लिखा है तो ऊपर भी गुणा में नीचे, ऊपर गुणा में पाँच लिख दिया जाएगा। अब हमें एलसीएम नहीं लेना, सीधे लिखा जाएगा नीचे पाँच और ऊपर तीन पंजे पंद्रह और एक सोलह, सोलह बटा पाँच। अब फिर से देखो अंश बड़ा हो गया है, ऊपर बड़ी संख्या हो गई है, इम्प्रॉपर Fraction हो गया है। भाग लगाएंगे पाँच से, तीन बार जाएगा और बचेगा एक, और पाँच भाग लगा रहे हैं हम पाँच से। अगले क्वेश्चन पर चलते हैं। अगले क्वेश्चन में देखो तीन, बारह और छः, नीचे अलग अलग संख्या है, तीन में से दो, बारह में से सात, छः में से एक। जबकि Fraction में कैलकुलेट करके लिखेंगे तो आधार जो होगा वो नीचे एक ही संख्या होगी, तो सभी का एलसीएम क्या बनेगा, एलसीएम होगा बड़ी संख्या को आगे बढ़ाते जाओ टेबल, जहां भाग चला जाएगा बोलेंगे, अन्य संख्याओं से जहां भाग चला जाएगा बोलेंगे वही उसका एलसीएम है। यहाँ सबसे बड़ी संख्या बारह, बारह में देखा तीन और छः से भाग जा रहा है, मतलब एलसीएम क्या है बारह। अगर बारह में तीन और छः से भाग नहीं जाता तो बारह की अगली टेब, बारह की टेबल में अगला संख्या क्या होगा, चौबीस। चौबीस को हम चेक करने जाते, लेकिन अभी बारह से अपना काम हो रहा है, मतलब सभी के नीचे क्या बनाना है अपन को, बारह बनाना है। सिंपल कहानी होगी। तो छः को बारह बनाने के लिए कितने से गुणा करना पड़ेगा, दो से, तो यहाँ भी अपन दो से कर देंगे। यहाँ नीचे बारह बनाने के लिए कितने से, चार से, तो ऊपर भी हम चार से कर देंगे। इसको लिखा जाएगा नीचे सीधे बारह लिख दिया जाएगा। अब साइन के साथ में ऊपर जैसा है वैसा लिख देंगे, दो फिर सात फिर आठ, जोड़ेंगे सभी को, दो और सात नौ और आठ सत्रह, सेवनटीन बाय ट्वेल्व। अब देखो फिर से वैसा ही Fraction आ गया, इम्प्रॉपर Fraction, भाग लगाएंगे बारह से एक बार जाएगा, बचेगा पाँच और नीचे बारह। ये तरीका होगा इसको लिखने का। अगले क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। अब देखो मिक्स्ड Fraction में ही क्वेश्चन आ गया। हम सीख चुके हैं मिक्स्ड Fraction को ब्रेक करके अलग-अलग देखा जाएगा। अब यहाँ जो संख्याएं हैं देखो सभी संख्याएं प्लस में हैं तो माइनस की कोई टेंशन ही नहीं है अभी अपन को यहाँ पर। तो आठ और दो दस और सात सत्रह और तीन बीस, एज it is हम जोड़ देंगे। लिख देते हैं आप लोगों के लिए, बेसिक्स डिस्कस कर रहे हैं हम। Plus one by two plus two plus one by two plus seven plus one by two plus three plus one by two. पूरे Numbers को सीधे जोड़ लेंगे, आठ और दो दस और सात सत्रह और तीन बीस, एज it is जोड़ लिया। बाकी बचे हुए में एलसीएम नीचे दो और एक कितनी बार, एक दो तीन और चार, चार में दो से भाग लगाओगे दो बचेगा, बीस और दो, आंसर हो जाएगा बाईस, ट्वेंटी। उम्मीद है क्लियर होगी ये कहानी। अगर अपन को यहाँ पर संख्याएं अलग-अलग मिलती तो इस हिस्से को अपन अलग करके जोड़ लेते, ये अपन को टेंशन नहीं देता, कैलकुलेशन इजी हो जाती, शॉर्ट हो जाती कैलकुलेशन। बढ़ते हैं हम आगे और कुछ एग्जाम्पल्स देखते हैं। हाँ, अगला एग्जाम्पल, अब हम माइनस में चलते हैं। हम यहाँ नीचे टेन ऊपर फोर, यहाँ नीचे टेन ऊपर वन, दोनों जगह देखा आधार समान है तो प्लस और माइनस में जैसा साइन आएगा वही साइन अपन ऑपरेशन में आगे लेकर चलेंगे, हमें इससे कोई मतलब नहीं होगा प्लस है कि माइनस है, जो जैसा होगा वैसा लिख देंगे, कोई भेदभाव नहीं होगा। नीचे टेन एलसीएम ऊपर फोर माइनस वन, ये हो जाएगा थ्री बाय टेन। अब यहाँ पर टू बाय फाइव भी हो सकता था, तब भी अपन इसको क्या बनाते, फोर बाय टेन बनाते, जैसा अपन ने समझा है। अब देखें अगला example four minus one by seven. अब अपन क्या करेंगे, पिछले एग्जाम्पल की तरह, सेकंड क्वेश्चन की तरह यहाँ भी नीचे अपन क्या बना लेंगे, सेवन बना लेंगे, तो ऊपर भी अपन को सेवन से इंटू करना पड़ेगा, नीचे सेवन आ जाएगा, सात चौक अट्ठाईस, ट्वेंटी एट माइनस वन, ये क्या बनेगा ट्वेंटी सेवन बाय सेवन। अब देखो इम्प्रॉपर Fraction, यहाँ तो प्रॉपर Fraction आ गया था, ऊपर छोटी संख्या तो अपन ने यहीं छोड़ दिया, यहाँ इम्प्रॉपर है, सॉल्व करेंगे, सात से भाग लगाओगे तीन बार जाएगा, बचेगा छः और सात से भाग लगा रहे हो थ्री सिक्स बाय सेवन इसका आंसर लिखा जाएगा। अगले क्वेश्चन की तरफ चलेंगे, यहाँ देखेंगे हम fifteen by four minus seven by two और नाइन बाय सेवन, सात दो और चार, इनका एलसीएम जब लेने जाओगे तो आपको सीधे क्या दिखेगा कि कोई किसी की टेबल में नहीं आ रहा है। सात की टेबल जब छप्पन तक पहुंच जाएगी, फिफ्टी सिक्स तक पहुंच जाएगी, सॉरी सात की टेबल जब चार, चार बार पढ़ी जाएगी अट्ठाईस तक पहुंच जाएगी, वो टू से भी डिविजिबल है और फोर से भी, तो इनका एलसीएम नीचे कितना आने वाला है, अट्ठाईस आने वाला है। अब एलसीएम अट्ठाईस आ गया तो सबकी जगह नीचे क्या बनाना पड़ेगा, अट्ठाईस बनाना पड़ेगा। बनाते हैं यहाँ सेवन, तो यहाँ भी सात से गुणा करना पड़ेगा। यहाँ अट्ठाईस बनाने के लिए कितने से करना पड़ेगा, चौदह से करना पड़ेगा, तो यहाँ भी चौदह से करना पड़ेगा, और यहाँ दो से करना पड़ेगा, सॉरी चार से करना पड़ेगा, तो ये चार से कर दिया अपन ने। अब एज it is लिखेंगे, नीचे तो अट्ठाईस आ जाएगा, ऊपर जैसी जो कहानी है वो एज it is उतार देंगे हम। पंद्रह का साथ में करोगे, पंद्रह छः के नब्बे, पंद्रह सत्ते एक सौ पाँच, वन नॉट फाइव, बीच में माइनस का साइन तो माइनस लगा दिया हमने। फिर चौदह का साथ में करना है, चौदह का साथ में करोगे कितना हो जाएगा, सात चौक अट्ठाईस का आठ, सात एकम सात और दो नौ, चौदह सत्ते अंठानवे। फिर यहाँ दो दो लिख दिया अपन ने, जबकि आना चाहिए ऊपर चार, यहाँ पर चार आना चाहिए, नौ चौक छत्तीस, देखो अब ये दोनों जुड़ जाएंगे, इसमें से घटाएंगे तो 105 में से ये अपन घटा देते हैं, तो 105 में से अंठानवे घटाओगे बचेंगे 7, 7 में से 36 और घटाना है तो क्या बचेंगे, 29 बचेंगे, लेकिन किसके बचेंगे, वो माइनस के बचेंगे, और नीचे 20 ये फ्रैक्शन। अब क्या लिखा जाएगा इसको, माइनस वन, अट्ठाईस से एक बार भाग जाएगा, एक बचेगा और नीचे 28। अब ये बड़ी खास बात आ जाती है बच्चों, ये आंसर तो अपन ने लिख दिया, यहाँ माइनस लगा था, लेकिन किसी मिक्स्ड फ्रैक्शन में बाहर अगर माइनस लगा है तो उसे ब्रेक करने का तरीका क्या होगा, ध्यान से देखना आप लोग। Minus one two by three, इस तरह से कोई अगर फ्रैक्शन है तो इसे ओपन किस तरह से करते हैं, minus one plus two by three. ये तो ब्रैकेट के अंदर की कहानी तो उम्मीद है आपको क्लियर होगी, और ये लिखा जाएगा माइनस वन और माइनस टू बाय। ये आपको इसलिए समझाया क्योंकि इसे ब्रेक करने में आप गलती कर सकते हो, जो नहीं करना है पहले ही बता दिया जाए, ये गलत है। माइनस वन लिख दो आप और प्लस का two upon three. Sir minus तो वन के साथ दिख रहा था, टू अपॉन थ्री के साथ तो दिख ही नहीं रहा था। याद रखना ये मिक्स्ड फ्रैक्शन पूरी एक संख्या है, पूरी संख्या के बाहर माइनस लगा है तो हर हिस्से के साथ माइनस रहेगा, ये याद रखेंगे हम। अब चलते हैं अपने आगे क्वेश्चंस पर चलते हैं। Six eight by three, ten five by three, बिल्कुल देखो उसका क्वेश्चन आ गया। अब इसको अपन अलग रखेंगे, कैसे करेंगे, सिक्स और माइनस टेन को अपन ने अलग रख दिया, प्लस का ये प्लस का है तो प्लस का थ्री बाय एट और माइनस का फाइव बाय सिक्स, ये आएगा माइनस फोर, माइनस फोर आ जाएगा। इसे सॉल्व करोगे छः और आठ का एलसीएम निकालना। अब एट की टेबल पढ़ते हैं, जहां सिक्स से डिवाइड हो जाएगा वो अपना एलसीएम बन जाएगा। आठ में एट में करोगे नहीं होगा, एट के बाद सिक्सटीन में करोगे सिक्स से नहीं होगा, फिर ट्वेंटी फोर में करोगे हो जाएगा। चौबीस बनाना है, चौबीस बनाना है तो कितने से गुना करना पड़ेगा, तीन से। इससे चौबीस बनाना है तो कितने से गुना करना पड़ेगा, चार से। नीचे तीन से क्या है तो ऊपर भी कर देंगे हम, ये हो जाएगा नौ, ये आ जाएगा नौ, नौ में से कितना घटाना है, बीस घटाना है, तो क्या आएगा माइनस का इलेवन बाय ट्वेंटी फोर। अब देखो इसको क्या लिखा जाएगा, मिक्स्ड फ्रैक्शन में अगर लिखना होगा तो दोनों माइनस में, माइनस पूरा बाहर निकाल के minus four eleven by twenty four.
ये अभी ये सॉल्यूशन इतना इजी लग रहा है, आप अगर इसको सॉल्व करने जाओगे ना तो पसीना आने लगेगा। कैलकुलेशन जितना इजी दिख रहा है उतना ही ये टफ लगने लगेगा कैलकुलेशन। याद रखेंगे एक एक पार्ट को बाहर माइनस लगाए तो दोनों पार्ट माइनस में होंगी। एलसीएम लेने का तरीका, बड़ी संख्या के मल्टीपल्स हम देखेंगे, जहां छोट दूसरी संख्या से भाग चला जाएगा वही एलसीएम होगा, तो वही हम बना लेंगे दोनों के नीचे, ऊपर नीचे सेम नंबर से इंटू करके ये करेंगे। अब हमने देखा दोनों माइनस में आ गए नंबर, दोनों माइनस में आ गए, मतलब इसका माइनस बाहर लिखा जा सकता है और इन्हें चिपका कर लिखा जा सकता है। तो minus four by, sorry minus four eleven by twenty four इसका आंसर बन जाएगा। बढ़ेंगे आगे, एक क्वेश्चन हाथ से लिखा है, इस क्वेश्चन को देखें। अब प्लस माइनस की कहानी हमने समझ ली है, तो हम कहानी समझते हैं इनटू और डिवाइड की कहानी क्या होगी। जैसे ये इनटू में लिखा है क्वेश्चन, अगर इनटू में लिखा है क्वेश्चन तो ऊपर वाली संख्याएं सारी साथ में लिखी जाएंगी, इनटू में लिखी जाएंगी। कैसे, 55 into ninety eight divided by 11 into 11, इस तरह से लिखी जाएगी। 11 से डिवाइड करोगे ये 5 टाइम्स हो जाएगा, 5 का अंठानवे में करोगे ये हो जाएगा 490 डिवाइडेड बाय 11। इसका आंसर लिखने जाएंगे हम, 11 से भाग लगाओगे उन, उन पचास में कितनी बार जाएगा, 4 बार, बचेगा कितना, 5, 50 हो जाएगा फिर 4 बार, बचेगा कितना, 6। ये होगा आंसर 44 6 बाय 11, इसका आंसर आ जाएगा मिक्स्ड फ्रैक्शन में, अगर हमसे जानना चाहा है तो, अदरवाइज कहीं ये आंसर मिल जाएगा, कहीं पर ये मिल जाएगा। अब चलेंगे आगे हम, और बड़ा नंबर अगर दे दिया जाता है, जनरली इस तरह के जो क्वेश्चंस दिए जाते हैं ज़्यादातर पार्ट उसमें कैंसिल आउट हो जाता है। अगर हम आरआरबी जैसे एग्जाम या आईबीपीएस जैसे एग्जाम हम देने वाले हैं तो आईबीपीएस में हमें इस तरह के कुछ क्वेश्चंस दिख सकते हैं जिसमें कॉम्प्लेक्स कैलकुलेशंस हों, लेकिन जनरली जो स्टेट के एग्जाम्स होते हैं, वनडे जो एग्जाम होते हैं, उनमें ऐसा नहीं होता। सिंपल सी कुछ ऐसी कैलकुलेशन होती है, वो अपन इस कैलकुलेशन को देखते हैं, करने की कोशिश करते हैं। 24 65 इंटू 15, और किसी भी नंबर को कहीं पर किसी से भी कैंसिल आउट किया जा सकता है, कोई रोक टोक यहाँ पर नहीं रहेगा। अब देखते हैं सॉल्व करके। 24 8 से कैंसिल होगा 3 टाइम्स, 8 से कटेगा 3 बार, 64 8 से कटेगा 8 बार, फिर उसके बाद 15 कटेगा 5 से 3 बार, और ये 25 कटेगा 5 से 5 बार, फिर 5 से काटेंगे 65 को कितनी बार, 13 बार, 13 से 26 कटेगा 2 बार। अल्टीमेटली ऊपर क्या बचा, 3 इंटू थ्री नाइन, और नीचे क्या बचा, एट इंटू टू सिक्सटीन, और ये एक प्रॉपर फ्रैक्शन है तो अपना आंसर होगा नाइन बाय सिक्सटीन। इसे किसी दूसरी तरह से नहीं लिखा जा सकता। हाँ, थोड़ी और कोशिश करोगे तो ये क्या दिखेगा, थ्री बाय फोर का स्क्वायर, बस और कुछ इसके अलावा नहीं दिखेगा, सीधा सीधा। अगर वो नहीं चाहता कि आंसर सीधा नाइन बाय सिक्सटीन दिखे तो इस तरह से वो कुछ लिख सकता है, तो हमें दिखना चाहिए इतना। उम्मीद है क्लियर होगी ये कहानी। आगे बढ़ते हैं, हम देखते हैं और कुछ एग्जाम्पल। हाँ, कुछ एग्जाम्पल और लिए हैं। अब डिवाइड की बात अगर आ जाती है, इससे पहले हमने देखा इनटू की बात, तो इनटू की बात अगर हम समझ गए तो हम डिवाइड को भी समझते हैं। डिवाइड भी जब भी आएगा फ्रैक्शन का, तो डिवाइड का सबसे सिंपल फंडा होगा राइट हैंड साइड आगे, राइट हैंड साइड जो भी नंबर होगा, राइट हैंड साइड जो भी नंबर होगा उसे पलटकर इनटू कर देना है, उसे पलटकर गुणा कर देना है। तो ये बात आप अच्छे से समझ रहे हैं कि इनटू करने के बाद क्या करना है, तो इनटू तक ही तो पहुंचना है, फिर तो कहानी सिंपल है अपनी, पहुंचा देते हैं आपको इनटू तक पहुंचाते हैं। One by three into seven by two, क्या करेंगे, राइट हैंड साइड जो पार्ट होगा, भाग के बाद जो हिस्सा होगा उसे पलट कर गुना में लिख देंगे। ये लिख दिया हमने one by three as it is, two by seven का सेवन बाय टू, कहानी खत्म। ऊपर का ऊपर गुना, देखो कटने के लिए कुछ है नहीं, तो सीधे सेवन बाय सिक्स। और ये कैसा फ्रैक्शन है, इम्प्रॉपर फ्रैक्शन है, अंश बड़ा है तो भाग कर देंगे वन वन बाय सिक्स, एक बार भाग जाएगा और एक बचेगा, छह से भाग लगा रहे हैं आप। ये भाग का साइन अगर चिन्ह अगर आ जाता है तो प्रोसेस होगा। अब कुछ मिक्स्ड क्वेश्चन हमने रख लिए जिसमें भाग के साथ में प्लस भी आ जाए माइनस भी आ जाए, अगर ये सब रहा तो क्या करोगे। जैसे इसे अगर पढ़ा जाएगा, इन दोनों एग्जाम्पल्स को अगर पढ़ा जाएगा तो फर्स्ट जो स्टेप है, ये जो स्टेप है इसे हम पढ़ेंगे सिक्स में डिवाइड कर रहा है सेवन बाय एट से, छः में भाग लगा रहा है सात बटा आठ से, और यहाँ पर क्या कर रहा है छः बटा सात में भाग लगा रहा है आठ से, सिक्स बाय सेवन को डिवाइड कर रहा है वो एट से। देखते हैं कहानी क्या बनती है। यहाँ किसमें डिवाइड कर रहा है, सिक्स में। सर आपने बताया था इससे पहले अगर फ्रैक्शन से डिवाइड करे, यहाँ डिवाइड हम किससे कर रहे थे, टू बाय सेवन से, या तो हम इसे इस तरह से लिख देते या नीचे टू बाय सेवन लिख देते, एक ही बात होता है। यहाँ हम डिवाइड किससे कर रहे हैं, सेवन बाय एट, तो क्यों ना इसे पलट कर एट बाय सेवन लिख दें इनटू में। बिल्कुल सही कहानी है, एट बाय सेवन।
बस क्या करना है, इससे पलट कर इनटू में लिख देंगे। वही कहानी आगे करेंगे, माइनस सिक्स बाय सेवन, नीचे क्या है, जब fraction में कुछ भी नहीं लिखा है तो अपन क्या करेंगे, उसे एट बाय वन कर लेंगे। एट बाय वन पलट देंगे तो क्या हो जाएगा, वन बाय एट हो जाएगा। अब इतना हो गया, नीचे क्या है फिफ्टी सिक्स, छप्पन, और यहां क्या है सात। अगर एलसीएम लेने जाओगे तो क्या करना पड़ेगा, यहां पर एट लेकर आना पड़ेगा, एक आठ लेकर आना पड़ेगा। ले आते हैं हम, यहाँ नीचे एट से इंटू कर देते हैं तो यहाँ भी अपन को एट से इंटू करना पड़ेगा। अब एलसीएम बन जाएगा दोनों जगह नीचे फिफ्टी सिक्स। फिर इंटू करेंगे, चौंसठ में गुणा करना है छः का, छः छः छत्तीस और चौबीस तीन सौ चौरासी हो जाएगा, माइनस सिक्स, ये बचेगा three eighty four minus six करेंगे three seventy eight by fifty six. Divide करके देखेंगे किससे डिवाइड हो रहा है, सेवन से ही डिवाइड हो रहा है। सेवन से करेंगे सात पंजे पैंतीस, सेवन से क्या फोर्टीन से होगा, फोर्टीन से हो जाएगा क्योंकि सात से भी हो रहा है और दो से भी हो रहा है। फोर्टीन से करेंगे, फोर्टीन टू जा सेवेंटी एट, सॉरी ट्वेंटी एट, अब बचेगा कितना नाइन, ये नाइन्टी एट हो जाएगा। नाइन्टी एट हो जाएगा तो फिर कितने टाइम्स होगा, फोर्टीन से सेवन टाइम्स, और नीचे कितना होगा फोर्टीन से four times, twenty seven by four. अब ये मिक्स्ड fraction है, मिक्स्ड fraction है तो कैसे सॉल्व करेंगे, तो मिक्स्ड fraction को सॉल्व करने के लिए फोर से डिवाइड करोगे कितनी बार होगा, भाग लगाओगे आठ, छः बार जाएगा, सिक्स टाइम्स जाएगा, बचेगा कितना थ्री डिवाइडेड बाय फोर। जैसा आंसर दे रहा होगा ट्वेंटी सेवन बाय फोर या सिक्स थ्री बाय फोर, जैसा भी आंसर होगा वो अपन लिख देंगे। अब बात आएगी यहाँ पर इंटू कैसे किया सर आपने, एट इंटू एट सिक्सटी फोर, आठ आठ चौंसठ होते हैं, चौंसठ का कितने गुना करना है, छः गुना करना है, साठ का छः गुना कितना होगा तीन सौ साठ, अब कितना बचा चार बचा, चार का छः गुना कितना होगा चौबीस, तीन सौ साठ और चौबीस तीन चौरासी। इस तरह से किया है, ब्रेक करके करना, कैलकुलेशन के लिए आपको अलग सेशन रखा जाएगा, बड़ा मज़ेदार सेशन होगा वो। हाँ, अब हम चलते हैं, एक क्वेश्चन और ले लिया था जो सीपीओ में पूछा गया था, प्रीवियस ईयर का ये क्वेश्चन है ssc का, इसको सॉल्व करके देखते हैं। अब बोडमास में अगर हम आ जाएं तो इसे कैसे सॉल्व किया जाएगा। देखो यहाँ पर कोशिश की हमने कि इसमें सब कुछ ले लिया जाए, तो ssc ने इसमें सब कुछ लिया तो अच्छा एग्जाम्पल लगा समझाने के लिए आपको। ये मिक्स्ड fraction भी ले लिया, माइनस भी आ गया, ये डिवाइड भी आ गया, ब्रैकेट्स भी आ गए। अब हम सॉल्व करेंगे, सबसे अंदर वाला जो ब्रैकेट होगा वो सबसे पहले सॉल्व किया जाता है। ये fraction देखो, इसे अपन, ये जो पार्ट होगा अंदर वाला पार्ट, इसे अपन सबसे पहले सॉल्व करेंगे। अब हम इसमें भी देखो, इसको अगर देखेंगे तो ये क्या लिखा है, two plus two upon थ्री, और माइनस में टू लिखा है और यहाँ प्लस का टू है, तो माइनस का टू और प्लस का टू क्या होगा, कैंसिल आउट हो जाएगा, बचेगा क्या अंदर, two upon three, two by three. तो अगला स्टेप होगा two by three divided by, ये बाहर आ जाएगा, ये तो कैंसिल आउट ही हो गया, बाहर क्या आएगा टू बाय थ्री, इसको लिखेंगे टू बाय थ्री, ये पलट जाएगा थ्री बाय टू, थ्री से थ्री कैंसिल, टू से टू कैंसिल, बचा क्या, या एज इट इज संख्या से भाग लगाओगे, जैसी संख्या आगे है वैसे ही पीछे है उससे भाग लगाओगे तो पूरा का पूरा कट जाएगा, बचेगा वन, माइनस होता तो बचता है जीरो। उम्मीद है ये कहानी आपको क्लियर होगी। याद रखेंगे इसमें भी जो काफ़ी सारे डाउट्स बेसिक्स में बच्चों को आते हैं, सर यहाँ पर जीरो की कहानी क्यों नहीं बनी, इसमें जीरो की कहानी क्यों नहीं बनी, क्योंकि हम यहाँ पर डिवाइड कर रहे हैं, भाग कर रहे हैं, भाग में जीरो नहीं आता, घटाने में जीरो आता है, भाग में जीरो नहीं आएगा, ध्यान रखेंगे। तो उम्मीद है आज का सेशन अच्छा लगा होगा आपको। ऐसे बहुत सारे सेशंस आपको आगे मिलते रहेंगे। थैंक यू आज के लिए।